नमस्कार वेब दुर्या नियूज में आप सभी का स्वागत है और रज़र डलते हैं अचकी प्रमुख खबरों पर किरेन रिजिचु ने कहा कि पाकिस्तान में ही रहता है दाउद अंडरवर्ड डॉन दाउद इबराहीम के ठीकाने के सवाल पर संसत में वीरोधाफासी जवाब दे कर सरकार को हुई शर्मिंदगी के बाद केंद्रिय ग्रहराज्य मंतरी किरेन रिजिचु ने कहा कि दाउद पाकिस्तान में ही रहता है और केंद्र इस मामले को गंबिरता से लेना जारी रखेगा संसत के बाएर सववादाताओ से बाच्चित में रिजिचु ने कहा कि सरकार का हमेशा सही कहना रहा है कि दाउद पाकिस्तान में है भारत सरकार पाकिस्तान को उसके ठिकानों के बारे में जानकारी देती रही है लेकिन पाकिस्तानी एजेंसिया भारत सरकार से सयोग नहीं कर रही ये बात हर कोई जानता है अनुपमखेर को पाकिस्तान ने नहीं दिया विजा पाकिस्तान ने सुरक्षा कारणों का हवाला देते हुए अभी नेता अनुपम खेर को वीजा देने से इंकार कर दिया है एक NGO ने लाहोर में एक कारिकरम के लिए खेर को आमंत्रित किया था जिसमें शामिल होने के लिए वे उच्चुत थे नई दिल्लिस्तित पाकिस्तान उच्चा योग ने सुरक्षा कारणों से उन्हें वीजा देने से इंकार किया अनुपम खेर ने इस संबन में कहा कि मुझे जाना था लेकिन मेरे प्रमोटरों ने मुझे बताया कि कुछ तक्नीकी कारणों से ऐसा नहीं हो पा रहा ब्रहस्पती के चंद्रमा पर लावा से बनी जील खगोल विदों ने एक बड़ी दुर्विन की मदद से ब्रहस्पती के एक चंद्रमा लो पर लावा से बनी एक जील की पहली विस्तृत तस्वीर ली है ब्रहस्पती के चार चंद्रमाओं में सबसे भीतरी भाग में स्थित लो का पता गेलिलियो गालेलेग ने 1610 में लगाया था और यहां हमारे चंद्रमा से कुछ ही बड़ा है यह हमारी सौर प्रणाली में भूगरबिक रूप से सबसे सक्री अवस्तु है इसकी सत्वा पर सेकडो ज्वाला मुखी जैसे बिंदू दिखते हैं जिन में से सबसे विशाल ज्वाला मुखी को लो की नाम दिया गया है लो की का शेत्रफल 124 मिल है और यहां प्रुत्वी से 37 करोड 30 लाक मिल दूर है